आपने पानी में तैरते रेस्टोरेंट तो देखे होंगे और अगर नहीं देखा है तो चलिए प्रयागराज, हम आपको दिखाते हैं प्रयागराज में पानी पर तैरता रेस्टोरेंट। जी हाँ, प्रयागराज में 2025 के महाकुंभ से पहले प्रयागराज को कई विकास योजनाओं की सौगात मिल रही है योगी सरकार के द्वारा। कई पुल तो कई बड़ी सड़कों की सौगात मिल रही है, टेंट सिटी की सौगात मिल रही है, पूरा का पूरा कुंभ सिटी की सौगात मिल रही है। सारी तैयारियां हो रही हैं ताकि कुंभ में आने वाले श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो और वे सुरक्षित और सकुशल रास्तों से होते हुए प्रयागराज के संगम पर आकर आस्था की डुबकी आराम से लगा सकें। लेकिन उसके पहले संगम की रेती पर माघ मेला 2024 लग रहा है और ये शुरू हो गया है। इस माघ मेले की तैयारी का जायजा लेने खुद प्रयागराज के पहुंचे यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने यूपी का पहला पानी में तैरता यानी फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का उद्घाटन अपने हाथों से प्रयागराज में किया। इस दौरान यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने प्रयागराज को पानी में तैरता रेस्टोरेंट यानी फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का गिफ्ट नए साल से पहले ही दे दिया। उत्तर प्रदेश का प्रयागराज वैसे तो संगम पर लगने वाले माघ मेले और कुंभ की वजह से जाना जाता है, लेकिन यूपी का प्रयागराज अब पानी में तैरते हुए रेस्टोरेंट यानी फ्लोटिंग रेस्टोरेंट की वजह से भी जाना जाएगा, क्योंकि प्रयागराज में यूपी का पहला फ्लोटिंग रेस्टोरेंट बनकर आम आदमी की सेवा के लिए तैयार हो गया है। प्रयागराज के बोट क्लब पर बने इस फ्लोटिंग रेस्टोरेंट में एक फाइव स्टार होटल की तरह सुविधाएं उपलब्ध हैं, लेकिन इसके मेनू में सिर्फ शाकाहारी व्यंजन ही हैं और शाकाहारी के लजीज खानों की लिस्ट इस फ्लोटिंग रेस्टोरेंट में आने वाले लोगों के लिए उपलब्ध है। इसी फ्लोटिंग रेस्टोरेंट को नए साल और महाकुंभ और माघ मेला के पहले आम आदमी के लिए शुरू कर दिया गया है। शाकाहारी भोजन के अलावा यमुना नदी की पवित्रता का विशेष ख्याल रखा गया है और इसमें किसी भी तरह का नशा करने वालों के एंट्री पर भी रोक लगाई गई है। उत्तर प्रदेश पर्यटन विकास निगम की तरफ से बनाए गए इस फ्लोटिंग रेस्टोरेंट में डेढ़ सौ लोग एक साथ जा सकते हैं। इस रेस्टोरेंट के साथ गंगा यमुना की लहरों पर संगम में घूमने के लिए छह सीटर स्पीड बोट, तीस तीस सीटों वाले कैटमरन हल्स के साथ दो सेफ्टी बोट यानी बचाव नाव भी मौजूद हैं। नावों की मदद से फ्लोटिंग रेस्टोरेंट में 100 से 150 लोग बर्थडे पार्टी या कोई छोटी मोटी पार्टी या जश्न मनाना चाहे तो मना सकते हैं। इसके अलावा कैटमरन हल्स में रिमूवेबल चेयर चेयर की भी सुविधा है। फ्लोटिंग रेस्टोरेंट में खास तरीके की लाइटें भी लगाई गई हैं जो हर किसी को अपनी ओर आकर्षित करने में सक्षम हैं।
हाँ देखिए, ये उत्तर प्रदेश में पहली बार फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का निर्माण किया गया है। उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम किया गया है प्रयागराज में, और ये स्मार्ट सिटी प्रयागराज द्वारा वित्त पोषित है। तो इस रेस्टोरेंट की खासियत यह है कि इसमें लगभग 40 लोगों की डिनर की और लंच की व्यवस्था हो सकती है। साथ ही साथ आज यहाँ पे जो बोट क्लब का निर्माण किया गया है, जिसमें कि हमारे पास छः स्पीड बोट हैं, दो मिनी क्रूज़ हैं, कैटामरान्स हैं और रेस्क्यू बोट्स हैं, उनका भी उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा किया गया है। अब उत्तर प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम द्वारा लगातार यहाँ पे टूर पैकेजेस भी चलाए जा रहे हैं। तो आपके।
चैनल के माध्यम से मैं सभी से अनुरोध करना चाहूँगा प्रयागराज वासियों से और जो पर्यटक यहाँ पे आ रहे हैं कि आके इस उच्च गुणवत्ता वाले जो यहाँ पे व्यवस्था की गई है उनका आनंद उठाएं तथा प्रदेश में तथा प्रयागराज में कुंभ के दृष्टिगत जो एक पर्यटन का विकास किया जाना है उसके लिए हम लोग कटिबद्ध हैं।
इस रेस्टोरेंट को बनाने में किन बातों का ख्याल रखा गया, क्या खास बात है जो प्रमुख बिंदु कहे जा सकते?
इसमें सबसे प्रमुख बिंदु तो यह है कि सुरक्षा का बहुत विशेष ख्याल रखा गया है कि कितने लोग यहाँ पे बैठ सकते हैं, सेफ्टी प्रिकॉशंस क्या लेनी है। बोट क्लब के संचालन में भी हम लोग ने सुरक्षा का तथा यह सुनिश्चित करने का प्रयास किया है कि नदी में किसी प्रकार की कोई गंदगी या पोल्यूशन ना हो। इसके लिए हम लोग ने सुरक्षा के लिए हम लोग ने सुनिश्चित किया है कि हमारे पास जो कार्मिक हैं वो वेल ट्रेंड है। National Institute of Water Sports के द्वारा उनकी ट्रेनिंग कराई गई है। साथ ही हम लोग ने नेवी, इंडियन नेवी के जो रिटायर्ड पेटी अफसर हैं, कमांडर हैं, उनको अपने अपने निगम में भर्ती किया है, जिससे कि वो इसका सफल संचालन कर सकें।
UPNews9 के लिए प्रयागराज से विमल श्रीवास्तव की रिपोर्ट।